हेलो स्टूडेंट्स, फिजिक्स में कोई भी डाउट है तो puchoto, और उसमें भी हम लोग कर रहे हैं Projectile Motion में कोई भी डाउट है तो puchoto। और Projectile Motion में अगर आपने लास्ट वाला वीडियो देखा हो तो उसमें मैंने बताया था कि हम कैसे Projectile Motion को दो Components में ब्रेक करके पूरा Projectile Motion एनालाइज कर सकते हैं। एक एक्स कंपोनेंट वाला, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वाला मोशन जो कि यूनिफॉर्म मोशन होता है, और एक वाई कंपोनेंट वाला यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड वाला मोशन, वाई कंपोनेंट वाला वर्टिकल वाला जो कि यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड होता है। वो कैसे दोनों को हम लोग अलग-अलग एनालाइज करके वन डायमेंशनल मोशन की तरह फिर सुपर इम्पोज करके रिजल्टेंट मोशन निकाल सकते हैं। और उसमें हम लोगों ने एक्स और वाई में ब्रेक करके Velocity, डिस्प्लेसमेंट, Acceleration ये सारी चीज़ें देख ली थी। अच्छा, इसमें जब हम लोग कर रहे थे तो हम लोगों ने <clears throat> एक्स का ये वाला फिगर आपने देखा होगा अगर लास्ट वाला वीडियो, तो ये वाला फिगर हम लोगों ने कर लिया था, वाई में ये वाला फिगर हम लोगों ने कर लिया था, वाई में ये वाला फिगर हम लोगों ने कर लिया था। तो अच्छा, इसके आगे क्या करेंगे, एक्स और वाई में हम लोगों ने ब्रेक कर लिया तो उसके आगे पर्पज क्या है? तो देखिए, पर्पज हमारा ये है अभी for the time being Projectile Motion जो ग्राउंड टू ग्राउंड हो रहा है उसकी तीन कैरेक्टरिस्टिक क्वांटिटीज निकालनी है। First is time of flight, second is maximum height, third is range. चौथा हम लोग उसकी इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी या इक्वेशन ऑफ पाथ भी निकालेंगे। सबसे पहले आते हैं time of flight. Time of flight होता क्या है? Time of Flight वो टाइम है जितनी देर तक प्रोजेक्टाइल एयर में रहता है। Time of flight is the time duration up to which projectile stays in the air और remains in the air. अब उतने टाइम इंटरवल तक, जितने टाइम इंटरवल तक प्रोजेक्टाइल एयर में रहता है, का मतलब क्या है कि ग्राउंड से ग्राउंड आने तक का जो टाइम है उतनी देर तक तो एयर में रहे ना। अब ग्राउंड से ग्राउंड आने तक का जो टाइम है उसको निकालने का, Time of Flight निकालने के दो तरीके हैं, दोनों अभी कभी मैं बताने जा रहा हूँ। पहला तरीका ये है कि आप अगर वाई कंपोनेंट ऑफ मोशन देखो, ये वाई कंपोनेंट का मैंने फिगर बना रखा है। वाई कंपोनेंट ऑफ मोशन में पहले मैंने बताया था कि ग्राउंड जो पूरा मोशन है ग्राउंड टू ग्राउंड का, उसमें <clears throat> आधा मोशन हम ब्रेक कर सकते हैं ग्राउंड से लेके पीक पॉइंट तक का, जिसको बोलते हैं एसेंट, और आधा ब्रेक कर सकते हैं पीक पॉइंट से ग्राउंड आने तक का, जिसको बोलेंगे डिसेंट। पीक पॉइंट पे आके क्या जीरो होता है? पीक पॉइंट पे आके पार्टिकल रुकता नहीं है, ये कोई वन डायमेंशनल मोशन नहीं है, ये टू डायमेंशनल है। पीक पॉइंट वो पॉइंट है जहां पे पार्टिकल अपनी Maximum Height पे है। अब वो वाई में यानी कि हाइट में और चढ़ना बंद कर दिया है, तो पीक पॉइंट पे आके Velocity का वाई कंपोनेंट जीरो हो जाता है। Velocity जीरो नहीं होती, Velocity का एक्स कंपोनेंट भी जीरो नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ Velocity का वाई कंपोनेंट जीरो हो जाता है। तो वाई में डायरेक्शन में अगर हम v is equal to u plus a t लगाएं, ये रहा v is equal to u plus a t, v y is equal to u sin theta minus g t, और हम उस टाइम इंटरवल की बात कर रहे हैं जो टाइम ऑफ एसेंट जिसको बोलने जा रहे हैं, जहां पे आके वाई कंपोनेंट जीरो हो जा रहा है। तो हमने लिखा zero is equal to u sin theta minus g t, u sin theta is equal to g t, तो t is equal to u sin theta upon g. तो ये आ गया टाइम ऑफ एसेंट, <clears throat> वो टाइम जितनी देर में प्रोजेक्टाइल ग्राउंड से पीक पॉइंट पहुंच जाता है u sin theta upon g में। अब हमें मालूम है कि सिंस एसेंट और डिसेंट बिल्कुल सिमिलर होते हैं, तो जितना ऊपर जाने में लगा होगा u sin theta upon g, तो नीचे आने में भी लगा होगा u sin theta upon g। तो जो टोटल Time of Flight होगा एसेंट और डिसेंट का सम, वो हो जाएगा two u sin theta upon g। या अगर कंपोनेंट फॉर्म में लिखना चाहें तो u sin theta initial Velocity का वाई कंपोनेंट है, तो वो बन जाएगा two u y upon g। अच्छा, मैंने बोला था कि दो से दो, दो तरीके बताऊंगा, तो देखो दूसरा तरीका क्या है। दूसरा तरीका ज़्यादा आसान है और समझने में बहुत ईजी हो, जब भी अगर एग्जाम में आए डिराइव, डिराइव करने को, बोर्ड एग्जाम स्कूल एग्जाम में, तो आप दूसरा वाला तरीका यूज करिए। क्या करिएगा, आपको मालूम है वाई डायरेक्शन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड है, initial Velocity u sin theta थी, Acceleration माइनस जी था, तो आप लिखो s is equal to U T plus half A T square. S is equal to U T plus half A T square में वाई डायरेक्शन में लगा रहे हैं तो एस बन जाएगा डिस्प्लेसमेंट यानी कि हाइट, यू बन जाएगा U Y, half A T square में ए बन गया माइनस जी। अब h is equal to u sin theta minus half g T square है, ये देखिए मैंने लिखा हुआ s is equal to u sin theta t minus half g T square. जब ये projectile ground to ground projection की बात कर रहे हैं, पूरे Time of Flight में दोबारा ग्राउंड पे आ गया, तो वाई डायरेक्शन में तो इसका मतलब डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया भाई, ग्राउंड से ग्राउंड पे ही आ गया। ये देखिए इस फिगर में ज्यादा समझ में आ रहा है, ग्राउंड से ग्राउंड में आ गया तो फिर से वहीं पे आ गया ग्राउंड पे, तो वाई डायरेक्शन यानी कि इस ग्राउंड के ऊपर, जब वाई डायरेक्शन में पहले ऊपर गया फिर नीचे आके वहीं आ गया, तो वाई में डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया। इसलिए हम लोग यहाँ पे हाइट जो है वाई में डिस्प्लेसमेंट जीरो रख दें, तो zero is equal to u sin theta t minus half g T square, u sin theta t is equal to half g T square, T से टी कटेगा तो टी की वैल्यू आ जाएगी two u sin theta upon g. ये आ गया हमारा Time of Flight को निकालने का दूसरा तरीका। अब हम आते हैं Maximum Height. आप Time of Flight समझ गए होंगे, वाई में डिस्प्लेसमेंट जीरो करके निकालना है। अब आते हैं Maximum Height. Maximum Height क्या है? Maximum Height ग्राउंड से, ये जो आपका प्रोजेक्टाइल था ग्राउंड से कितनी हाइट तक, Maximum Height तक गया। क्या करें, वही वाई डायरेक्शन, आपको हमेशा देखिए Time of Flight और Maximum Height दोनों वाई डायरेक्शन और मोशन से निकालने हैं। इस बार क्या लगाना है, v square is equal to u square plus two S लगा देना है। तो वी स्क्वायर में v y square, u square u y square, two a, a की जगह minus g, minus two g h. अब क्या करिए, पीक पॉइंट पे आके Maximum Height पे आके वाई की Velocity वी वाई कितनी हो जाती है, जीरो, तो zero is equal to u y square minus two g h, u y square is equal to two g h, तो h is equal to u y square by two g. वो एच जहाँ पे वाई कंपोनेंट की Velocity जीरो हो रही है वो Maximum Height है, u y u sin theta है, तो you sin theta का whole square by two g, यानी कि u square sine square theta upon two g. ये आ गई हमारी Maximum Height, u square sine square theta upon two g. दोनों Time of Flight और Maximum Height y component of motion से निकालने हैं, सिंपली यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन की इक्वेशन यूज करके। अब आते हैं Range. Range कैसे निकालेंगे, तो देखिए <clears throat> Time of Flight हो गया हमारा, Maximum Height हो गया, Range कैसे निकालेंगे? तो देखिए Range है क्या, पहले तो ये बताइए Range क्या है, Puchoto पहले Range क्या है। Range है प्रोजेक्टाइल की हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में चली गई डिस्टेंस, ये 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 चीज Range है distance travelled by the projectile in horizontal direction during its entire time of flight. फिर बोल रहा हूँ, Range is the horizontal distance travelled by the projectile during its entire time of flight. X में चली गई, हॉरिजॉन्टल में चली गई डिस्टेंस। अच्छा, एक्स में मोशन कैसा था, यूनिफॉर्म, तो distance is equal to speed into time. Speed कितनी थी एक्स में, you x, टाइम कितना लगा, two u sin theta upon g या two you y upon g, ये बन गया two u x you y upon g. U x कितना, you cos theta, you Y कितना, you sin theta, you से you multiply हुआ u square, two sin theta cos theta किसका फॉर्मूला होता है, Two sine theta cos theta किसका फॉर्मूला होता है puchoto साइन टू थीटा का। साइन टू थीटा होता है two sine theta cos theta. तो ये बन गया u square sine two theta upon g. तो Range आ गया हमारा u square sine two theta upon g. और Range आपने एक्स के मोशन से और वाई के मोशन दोनों को सुपर इम्पोज करके निकाला है। Time of Flight और Maximum Height ये हमने वाई के मोशन से निकाला है। एक्स में यूनिफॉर्म मोशन की इक्वेशन लगाई है, वाई में यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन की इक्वेशन लगाई है। तो अगर आपको time of flight, maximum height और Range निकालना समझ में आ गया हो तो पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि अगला वीडियो जो मैं डालूंगा उसमें मैं डालूंगा कि Range मैक्सिमम कब होती है, Range कब किस दो एंगल पे सेम होती है, हम ये सारी चीज़ों को कंपोनेंट फॉर्म में कैसे लिखेंगे, Projectile Motion की जनरल इक्वेशन ऑफ ट्रैजेक्टरी कैसे निकालेंगे, उसके क्वेश्चन कैसे आते हैं आईआईटी में, जेईई मेंस में और नीट में, और बोर्ड लेवल का तो खैर हम लोग कवर करेंगे करेंगे। तो इन चारों जगह पे किस टाइप के क्वेश्चन हमारे आ सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग कवर करेंगे। तो ये आपको अपडेट पहुंचने के लिए आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा।